नमस्कार दोस्तों, एक और नए वीडियो में स्वागत है। थोड़ी सी तबीयत नासाज है अभी, तो इसीलिए जो है चार पाँच दिनों से वीडियो नहीं बनाया है, पर ये वीडियो जो है मेरे को बनाना ज़रूरी हो गया था because November 2023 update के बाद Pixel 6a में जो है काफ़ी इश्यूज़ मैंने महसूस किए ही थे, पर अभी जो है राइट now तीन दिनों से मैंने एक बहुत ही you know दो या तीन चीज़ें जो है मैंने डिस्कवर करी हैं जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा। आप बताना कि आपके भी Pixel 6a में या आपके पिक्सल डिवाइस में नवंबर अपडेट के बाद ये इश्यूज़ आ रहे हैं कि नहीं। सबसे पहला इशू जो मैंने महसूस किया है वो है वाईफाई का। अब घर का जो वाईफाई कनेक्शन है वो दूसरे फ़ोन्स में बहुत ही बढ़िया चलता है, इसमें भी बहुत ही बढ़िया चलता था, पर अब क्या हुआ है नवंबर अपडेट के बाद से मैंने जो देखा है वो ये है कि वाईफाई अगर मैंने कनेक्ट किया हुआ है तो देखो अभी जैसे कनेक्टेड है, अगर आप देख सकें, क्लोजअप लगा के दिखाऊं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टेड है, पर जैसे ही मैं यूट्यूब वगैरह देखना शुरू करता हूँ या कोई वीडियो इंटेंसिव ऐप मैं चलाता हूँ जैसे नेटफ्लिक्स वगैरह हो गया, तो मेरा वाईफाई जो है डिस्कनेक्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली, वो जो है कनेक्शन उसका उड़ जाता है और वो आ जाता है नॉर्मल 5G या 4G पे, जो भी मैंने ऑन कर रखा होगा। दोबारा से मैं अगर उस ऐप को ऑफ करूं और वाईफाई सेटिंग पे जाऊं, दोबारा से कनेक्ट करूं तो कनेक्ट हो जाता है। नॉर्मल सर्फ करोगे इट्स फाइन, बट फिर से अगर मैं कोई वीडियो एप्लीकेशन चलाता हूं जैसे कि यूट्यूब, तो थोड़ी देर चलेगा, एक या दो मिनट, उसके बाद जो है दोबारा से वाईफाई कनेक्शन उड़ जाता है। अब मुझे नहीं पता ये इशू अचानक से कैसे आ गया, because November 2023 update के बाद भी ठीक चलता था। अभी चार पाँच दिनों से जो है मैंने ये महसूस किया है और ये देख रहा हूँ रेगुलरली। पहले मुझे लगा कि वाईफाई में कोई इशू है, पर हर फ़ोन में, दूसरे जो भी फ़ोन है मेरे पास राइट now, S twenty three ultra है, एम सीरीज़ के कुछ फ़ोन्स है, एम थर्टी वन एस है, उन सब में बेहतरीन चल रहा है, you know laptop में बेहतरीन चलता है, पर ओनली Pixel 6a में ये इशू हो रहा है। तो मैंने सर्च भी किया ऑनलाइन, तो मुझे तो ऐसा कोई भी इशू फ़िलहाल नहीं मिला है, तो शायद ये मेरा पहला इशू है। आप बताना अगर आपके Pixel 6a device में भी ये इशू आ रहा है कि नहीं। नेटवर्क को रीसेट करके भी मैंने कोशिश करा, ठीक है, फ़ोन को रीस्टार्ट भी किया बहुत बार, सब कुछ करके देख लिया, बट फिर भी जो है ये वाईफाई वाला इशू अभी भी बहुत ही ख़राब तरीके से जो है चल रहा है। कोई भी इसका सोल्यूशन मुझे अभी तक नहीं मिला है। तो I am hoping कि दिसंबर अपडेट के साथ गूगल शायद इसको सॉर्ट आउट करें, अगर वो एक्नॉलेज करते हैं तो। मुझे नहीं पता, उन्होंने अभी तक एक्नॉलेज तो नहीं किया है जो मुझे दिखा है ऑनलाइन रिपोर्ट्स में, न्यूज़ में। दूसरी चीज़ जो मैंने महसूस करी है वो ये है कि रैंडम रीस्टार्ट्स जो है फ़ोन में हो रहा है। अभी मैंने कल या परसों जो है किसी का कमेंट पढ़ा कि उनका भी Pixel 6a जो है रीस्टार्ट हो रहा है, तो मुझे नहीं एक्चुअली में अभी तक ये पता है कि ये मदरबोर्ड का इशू ये है या एक्चुअल में सॉफ्टवेयर बग है। I would like to believe कि सॉफ्टवेयर बग है, बिकॉज मदरबोर्ड का अगर इशू है तो गूगल पिक्सल डिवाइस का ऑल्दो ऑल्दो सपोर्ट है इंडिया में, पर you know it takes a month, month and a half to get things sorted, और ख़र्चा भी काफ़ी आने वाला है बिकॉज एक्सपेंसिव हो जाता है कहीं ना कहीं रिपेयर्स।
रैंडम रीस्टार्ट्स है, दो या तीन बार ऑलरेडी रीस्टार्ट हो चुका है। अभी तो देखो कल से रात से इट्स फाइन, अभी तक चल रहा है, कोई इशू नहीं है, पर hopefully it will be okay. दिसंबर 2023 का अपडेट जो है उसका इंतज़ार है अभी, और इवेंचुअली कोई फीचर ड्रॉप आता है उसमें भी कोई फीचर ये ऐड करते हैं तो उसका भी मुझे देखना पड़ेगा। But right now as it stands WiFi का बहुत ही ख़राब इशू है, वाईफाई ऑलमोस्ट अनयूजेबल हो जाता है अगर मैं स्पेसिफिकली वीडियो कोई ऐप यूज़ करूँ like YouTube, Netflix, Amazon Prime या ऑल those apps. और ऑब्वियसली जैसा मैंने कहा रैंडम रीस्टार्ट का इशू भी मैं काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे फेस करने लगा हूँ। तो ये दो मेजर इश्यूज मुझे नवंबर 2023 अपडेट के बाद दिख रहा है। आप बताना अगर आपके पिक्सल डिवाइस में भी ऐसा कोई सिमिलर इशू आपने फेस किया हो तो hopefully Google will sort out these issues in the coming updates. या फिलहाल चाहूँगा इजाज़त, uh, मिलूंगा अगली वीडियो में hopefully with a nicer Pixel 6a device very very soon. Cheers.